नमस्कार दोस्तों, आरोग्य modern homeopathy में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हम सुपर स्पेशलिटी modern homeopathy दवाइयों की सक्सेस स्टोरी में बात करने जा रहे हैं एक गंभीर और लाइलाज बीमारी pcod के बारे में। दोस्तों, ये बीमारी महिलाओं में पाई जाती है और इस बीमारी में ओवरीज के जितने भी फॉलिकल्स होते हैं वो रिलीज होने के बजाय अंदर ही अंदर ग्रो होने लगते हैं, जिस वजह से कई बार सिस्ट बन जाता है और डॉक्टरों के द्वारा ये सलाह दी जाती है कि सिस्ट की सर्जरी करनी पड़ेगी। वैसे तो ये बीमारी दिखने में काफ़ी सामान्य होती है, लेकिन समय रहते इसका इलाज नहीं करवाया जाए तो आगे जाके ये बड़ा रूप ले लेती है। इस बीमारी में मरीज के पीरियड साइकिल में काफ़ी पेन होता है, एब्डोमिनल पेन बहुत ज़्यादा होता है, हैवी ब्लीडिंग होती है और कई बार तो ब्लीडिंग ना के बराबर होती है। पिंपल्स होने लगते हैं, साथ ही एक्सेसिव हेयर ग्रोथ होता है और ऐसे कई सिम्टम्स देखे जाते हैं। कभी-कभी तो ये भी देखा जाता है कि आगे जाकर सीवियर स्टेज पर मरीज कंसीव तक नहीं कर पाता है। वहीं मॉडर्न मेडिकल साइंस में इस बीमारी के लिए कोई परमानेंट इलाज नहीं है, बल्कि मेडिकेशंस दी जाती है और मरीज को कहा जाता है कि उन्हें ये दवाइयां जीवन भर लेनी पड़ेगी। लेकिन दोस्तों, Dr. Arpit Chopra जैन की modern homeopathy चिकित्सा पद्धति की मदद से इस बीमारी को जड़ से खत्म किया जा सकता है। तो दोस्तों, आज हम एक ऐसे ही पेशेंट रीना विजयवर्गीय के बारे में बात करने जा रहे हैं, जिन्हें पिछले ढाई साल से pcod और BULKY UTERUS की परेशानी थी, जिसके लिए वे कई डॉक्टरों से इलाज करवा रही थी, एलोपैथी ट्रीटमेंट तक ले रही थी, लेकिन जहां उनकी समस्या कम होनी चाहिए वहां बढ़ती जा रही थी। उन्हें कंसीव करने में प्रॉब्लम होती थी, जिस वजह से डॉक्टरों द्वारा ये कहा गया था कि उनकी BULKY UTERUS का ऑपरेशन करना पड़ेगा। लेकिन इसी दौरान उनके किसी रिश्तेदार ने उन्हें Dr. Arpit Chopra जैन के बारे में बताया, जिसके बाद उन्होंने Dr. Arpit Chopra जैन से ट्रीटमेंट स्टार्ट किया और एक महीने के ट्रीटमेंट लेने के बाद ही उन्हें काफी असर दिखने लगा और आज वे पूर्ण रूप से स्वस्थ हैं और उनकी सारी रिपोर्ट्स नॉर्मल आ रही है। तो चलिए दोस्तों, जानते हैं रीना विजयवर्गीय और उनके पति अमित विजयवर्गीय से कि किस तरह modern homeopathy दवाइयां pcod जैसी गंभीर बीमारी को जड़ से खत्म करने में कारगर साबित होती है।
नमस्कार, मैं अमित विजयवर्गीय इंदौर से। आप सभी से बस एक ही चीज़ आपको बताना चाहूँगा जो मेरा अनुभव रहा है। मैं मेरी वाइफ को करीब ढाई साल से जगह जगह बहुत सी जगह मैंने इसको ट्रीटमेंट कराया है और सब जगह से हमको सिर्फ नेगेटिव feedback के अलावा कुछ भी नहीं मिला। सबका यही कहना पड़ रहा था कि आपका यूट्रस तो निकल रिमूव करना पड़ेगा और आपको उसको आप नहीं कंसीव कर पाएंगे और बहुत सारी चीज़ें बहुत सी प्रॉब्लम को फेस कर रही थी, जिसके कारण अगर उसको प्रॉब्लम थी तो सभी सभी लोग उसके कारण प्रॉब्लम फेस कर रहे थे। मुझे जो मेरे छोटे ब्रदर की जो वाइफ है उसने मुझे सजेशन दिया कि भैया एक बार आप Dr. Arpit Chopra जैन साहब को एक बार कंसल्ट करके देखते हैं, नहीं तो अल्टीमेटली अपने को फिर यूट्रस रिमूव कराना ही है आगे पीछे, तो अगर बाई चांस नहीं ट्रीटमेंट हो फ़र्क पड़ता है तो। तो मैंने कहा ठीक है एक बार सर को दिखाया जाए। तो मैंने फिर सर से कंसल्ट किया और आप मान के चलिए कि जो मेरा एक्सपीरियंस रहा है वो मैं आपको शब्दों से बयान नहीं कर सकता हूँ, क्योंकि तीन महीने में जो मेरी ढाई साल की प्रॉब्लम थी वो सर ने सिर्फ तीन महीने के ट्रीटमेंट में सर ने उसको पूरी पूरी तरह से ठीक कर दिया है। और मैं आप सभी से एक ही चीज़ कहना चाहूँगा कि आप भले एलोपैथी ट्रीटमेंट को अपन कंटिन्यू जो कर, कर रहे हैं या काफ़ी लंबे समय से ट्रीटमेंट कंटिन्यू कर रहे हैं, वो भले करें। और होम्योपैथी के प्रति हम लोगों का जो एक रहता है कि होम्योपैथी बहुत ज़्यादा स्लो काम करती है, तो सर की जो टेक्निक है वो modern homeopathy की टेक्निक है। तो हमको एक बार एक बार तो कम से कम सर पे फेथ करके और इस तरफ जाना चाहिए। जो मेरा अनुभव रहा है तो काफ़ी अच्छा रिजल्ट देखने को मिलेगा। और मैं ट्रीटमेंट के दौरान कई लोगों से, हम लोग जब आप बैठते थे हम लोग बाहर वेटिंग में, तो कई लोगों से हम लोगों का कंसल्ट होता था इस चीज़ को लेके। तो सिर्फ मेरा ही नहीं, मेरे जितने लोगों से बातचीत हुई है, जितने लोग हम लोग वहाँ बैठे हैं, काफ़ी अच्छा feedback है सर की modern homeopathy का। तो मैं आप सभी से बोलूँगा कि एक बार आप इस चीज़ का, एक बार इस चीज़ की तरफ अपना देखें। और सर को मैं Dr. Arpit Chopra जैन साहब को बहुत बहुत धन्यवाद भी देना चाहूँगा इस के साथ साथ कि सर ने जो नए जीवन और एक नई उमंग और एक जो हमारे जीवन में जो हमारा कठिनाई थी हमारे जीवन की सबसे बड़ी जो हम फेस कर रहे थे बहुत लंबे समय से, सर ने उससे हमको निकाला है। सर का बहुत बहुत धन्यवाद। मैं अमित विजयवर्गीय इंदौर से आप सभी को नमस्कार कर रहा हूँ।
नमस्कार, मेरा नाम रीना विजयवर्गीय है, मैं इंदौर से हूँ और मुझे काफ़ी लंबे टाइम से pcod, एडोनोमाइसिस और यूट्रस में जो प्रॉब्लम हो रही थी वो एलोपैथिक दवाई से मैं काफ़ी टाइम लंबे टाइम से ठीक करने की कोशिश कर रही थी, लेकिन वो बिल्कुल ठीक नहीं हुई और रिपोर्ट हमेशा मेरी अच्छी नहीं आई है। उसमें मेरी प्रॉब्लम और बढ़ी है, मतलब ठीक नहीं हो पाई है। तो मुझे इक्कीस दिन की जो दवाइयाँ लिखते थे वो उससे जो टाइम को बढ़ाने के लिए और पेन किलर्स वगैरह देते थे, पर वो उससे बिल्कुल प्रॉब्लम ठीक नहीं हो रही थी। मुझे आ, मेरी जो देवरानी थी वो उनकी मम्मी ने कहीं दिख उनको पता चला सर का, आरपी चोपड़ा डॉक्टर का, और उन्होंने वो दिखाया। फिर उसके बाद मैंने उसके बाद मेरी देवरानी ने, फिर उसके बाद मैंने उन्हें दिखाया, मुझे मालूम पड़ा तो और मुझे सिर्फ एक महीने की दवाई से मतलब काफ़ी असर देखने को मिला है। तो मैंने इनकी दवाई अभी कंटिन्यू तीन महीने तक ली, उसमें मेरी प्रॉब्लम पूरी तरह से ठीक हो गई है। अब मैं पूरी तरह से ठीक हूँ। मेरी जो अभी आ, ये रिपोर्ट आई है उसमें मैं बिल्कुल नॉर्मल रिपोर्ट आई है मेरी। modern homeopathic दवाई ली है मैंने, अभी तीन महीने पहले से स्टार्ट किया था और मैंने कंटिन्यू दवाई ली उनकी और मैं बिल्कुल ठीक हूँ। मतलब अभी दो महीने, मतलब एक महीने मुझे अच्छा असर देखने को, उसके बाद जो मेरी रिपोर्ट आई बहुत अच्छी आई और अब बिल्कुल पेन भी नहीं है और बिल्कुल प्रॉब्लम भी ठीक हो गई। हाँ, उन्होंने बोला कि आप कंटिन्यू बस दवाई आप कंटिन्यू लो, आप फिर हम देखते हैं, और एक महीने मुझे अच्छा असर देख। modern homeopathic दवाई के कोई साइड इफेक्ट नहीं है और ये दवाई आप इजीली ले सकते हैं। और मैं कंसीव करना भी चाहती थी तो अब अब सर ने बोला है कि वो आप कंसीव भी कर सकते हैं। Dr. Arpit Chopra जैन सर बहुत अच्छे।
तो दोस्तों, ये थी रीना विजयवर्गीय और उनके पति अमित विजयवर्गीय, जिन्होंने बताया कि किस तरह से ढाई साल तक इस बीमारी से परेशान होने के बाद, कई प्रकार के एलोपैथी ट्रीटमेंट लेने के बाद जब उन्होंने modern homeopathy दवाइयों को अपनाया तो कैसे उन्होंने अपने आप को खुद स्वस्थ जीवन में लौटा पाए, जिसके लिए वे Dr. Arpit Chopra जैन का धन्यवाद करती हैं। तो चलिए दोस्तों, जानते हैं सुपर स्पेशलिटी modern homeopathy चिकित्सा पद्धति के आविष्कारक Dr. Arpit Chopra जैन से कि किस तरह modern homeopathy दवाइयां pcod जैसी गंभीर बीमारी को जड़ से खत्म करने में कारगर साबित होती है।
नमस्कार दोस्तों, मैं doctor Arpit Chopra Jain, MD homeopathy and director of Arogya super speciality modern homeopathy clinic Indore and working as critical and surgical disease specialist as a modern homeopath. दोस्तों, आज हम बात करने जा रहे हैं महिलाओं की बहुत ही कॉमन प्रॉब्लम बल्कि यूटेरस, एडिनोमायोसिस और एंडोमेट्रियल जो थिकनेस है जो बढ़ जाती है, जिसके कारण कई बार एक्स्ट्रा ब्लीडिंग होती है, काफ़ी एब्डोमिनल पेन की स्थिति हो सकती है, बार बार जो ब्लीडिंग की स्थिति, मेंसेस आने की स्थिति जो महिलाओं में पाई जाती है। ऐसी अवस्था में जब हम सोनोग्राफी कराते हैं तो देखते हैं कि एंडोमेट्रियल जो लाइनिंग है कई बार जरूरत से ज़्यादा मोटी हो जाती है, थिकनेस उसकी बढ़ चुकी होती है और कई बार 10-11 एम एम के ऊपर जो एंडोमेट्रियल थिकनेस जब पाई जाती है तो उसे हम एडिनोमायोसिस या फिर बल्कि यूटेरस की श्रेणी में रखते हैं। और निश्चित रूप से दोस्तों, अगर ये स्थिति कंट्रोल नहीं होती तो आगे जाकर हो सकता है कि ये किसी पॉलिप या फाइब्रॉइड में कन्वर्ट हो, और अगर उसे भी कई बार नहीं संभाला जाए तो निश्चित रूप से कई बार ऐसा भी हो सकता है कि एंडोमेट्रियल कार्सिनोमा में भी ये कन्वर्ट हो सकता है। दोस्तों, आज हम बात करने जा रहे हैं ऐसे ही प्रॉब्लम से ग्रसित कुछ पेशेंट्स के बारे में जिन्होंने modern homeopathy ट्रीटमेंट के माध्यम से न केवल अपने एंडोमेट्रियोसिस या फिर एडिनोमायोसिस या फिर बल्कि यूटेरस की जो प्रॉब्लम है उसे पूरी तरीके से रिजॉल्व किया, रिजॉल्व भी किया, और साथ में हो सकता है कि उन्हें कई बार ये भी बोल दिया गया था कि अगर इस प्रॉब्लम को हमने दवाइयों से ठीक नहीं कर पाए तो निश्चित रूप से आपको सर्जरी में जाना पड़ेगा। और एक महिला के लिए किसी प्रकार की अगर यूटेराइन कैविटी या यूटेराइन आर्गन का अगर सर्जरी का कोई बात कहा जाए तो निश्चित रूप से उसके लिए एक प्रकार से धक्के जैसा ही होता है, क्योंकि कहीं ना कहीं फिजिकली वो पहले से ही परेशान होती है, मेंटली इस बात को सुनकर वो काफ़ी डिप्रेशन में भी आ सकती है या फिर होपलेस भी हो सकती है। और कहीं ना कहीं ये भी माना जाता है कि जो फीमेल हार्मोन होते हैं वो बच्चेदानी में ही बनते हैं, तो हर कोई चाहता है कि जो महिलाओं की जो ताकत है वो हमेशा बना रहे। इसके लिए अगर उसे ऑपरेट होने से अगर बचाने का एक भी ऑप्शन है तो महिलाएं उसके पीछे जरूर कहीं ना कहीं कोशिश कर सकती थी। इसी बात के लिए आज हम बात करने जा रहे हैं modern homeopathy super special concept treatment के माध्यम से, जिसमें हमने ना केवल फिजिकली इन प्रॉब्लम्स को पूरी तरीके से, चाहे वो एक्स्ट्रा ब्लीडिंग होने की प्रॉब्लम है, पेट दर्द की प्रॉब्लम है, या फिर बार बार किसी प्रकार की एब्डोमिनल डिस्कम्फर्ट की प्रॉब्लम थी, या फिर मेंटली उनके जो कॉन्फिडेंस में कमी आ रही थी, जो महिला के रूप में आत्मसम्मान में हो सकता है कि उन्हें जो तकलीफ आ रही थी कि कहीं इस चीज़ का ऑपरेट ना हो जाए, उसको हमने वापस मेंटेन किया और कहीं ना कहीं उन्हें फिर से इस बात का कॉन्फिडेंस देकर कि इस बात का आप बिल्कुल चिंता मत कीजिए, अगर इस प्रकार की कोई बीमारी है तो हम लोग modern homeopathy super special concept treatment से इसे पूरी तरीके से ठीक करके आपको ऑपरेशन से भी बचा लेंगे। और निश्चित रूप से ये जो कॉन्फिडेंस है उन्हें सोशल रूप से काफ़ी मजबूती भी देता है और कहीं ना कहीं वही महिलाएं अपने समाज में, अपने परिवार में अपना जो मुख्य भूमिका में जो कार्य करने की उनकी जो क्षमता है पूरे अच्छे से संपादित भी कर पाती है और कहीं ना कहीं राष्ट्र और समाज के लिए भी अनुकरणीय उदाहरणों के रूप में अपने आप को बता पाती हैं। दोस्तों, हम बात करने जा रहे हैं बल्कि यूटेरस से ग्रसित एक पेशेंट मिसेस रीना विजयवर्गीय जी की। साथ में उनको जो प्रॉब्लम थी pcod की प्रॉब्लम थी, चूंकि क्रॉनिक pcod का प्रॉब्लम रहा है। pcod का मतलब हमारी ओवरी में जितने भी फॉलिकल्स बनते हैं वो पूरी तरीके से रिलीज ना होकर वहीं पर ग्रो होने लग जाते हैं, उसके कारण काफ़ी सारे मल्टीपल सिस्ट बनने लग जाते हैं। इसे हम pcod की श्रेणी में रखते हैं। चूंकि मिसेस रीना विजयवर्गीय को pcod के साथ बल्कि यूटेरस, एडिनोमायोसिस इस तरीके की काफ़ी सारी मल्टीपल प्रॉब्लम्स थी और उन्हें ये कह दिया गया था कि अब आपको ऑपरेट कराने की स्थिति आ चुकी है, लेकिन दोस्तों चूंकि मिसेस रीना विजयवर्गीय जी इस समय ऑपरेट नहीं कराना चाहती थी, उन्हें अपने परिवार को आगे बढ़ाना था, तो निश्चित रूप से उनके मन में ये इच्छा थी कि हम किसी भी तरीके से इसे ऑपरेट होने से बचा लें और अपनी और जो नॉर्मल यूटेराइन कैविटी या ओवेरियन जो उनका जो स्ट्रक्चर है उसे पूरी तरीके से मेंटेन भी कर लें और आगे जाकर वो इस सभी कॉम्प्लिकेशंस को हटाकर कंसीव करने की अगर इच्छा रखती हैं तो उसे भी वो पूरा कर सके, अपने परिवार को अच्छे से पूरा करने की जो इच्छा है वो अच्छे से संपादित भी कर सके। दोस्तों इसी अवधारणा के आधार पर उन्होंने जब काफ़ी सर्च किया तो उनकी किसी रिलेटिव ने हमारे बारे में बताया Arogya super speciality modern homeopathy clinic के बारे में कि इस तरीके के काफ़ी सारे पेशेंट्स को हमने, चाहे वो BULKY UTERUS के पेशेंट थे, एडिनोमायोसिस के पेशेंट थे, OVARIAN CYST के पेशेंट थे, PCOD के पेशेंट थे, फाइब्राइड के पेशेंट थे, CERVICAL CANCER, ovarian cancer या एंडोमेट्रियल कार्सिनोमा के जो काफ़ी पेशेंट हैं जिन्होंने Modern Homoeopathy के सुपर स्पेशलिटी कंसेप्ट ट्रीटमेंट के माध्यम से न केवल अपनी सर्जरी बचाई, कीमोथेरेपी बचाई, बल्कि काफ़ी सारे कॉम्प्लिकेशंस को अवॉइड करके आज भी वो सभी अपना समाज में अपना आत्मसम्मान के साथ अपना स्वस्थ जीवन जी पा रही हैं और अपने बारे में बता भी पा रही हैं। इन सभी पेशेंट्स की डॉक्यूमेंट्री आप हमारे यूट्यूब के चैनल पर या वेबसाइट पर जाकर उन पेशेंट के प्री एंड पोस्ट रिपोर्ट के आधार पर देख सकते हैं। निश्चित रूप से ऐसी ही प्रेरणा उन्हें जब पता चली हमारे क्लिनिक के बारे में तो उन्होंने आकर हमसे कॉन्टैक्ट किया। और दोस्तों ये चमत्कार था modern homeopathy super speciality concept treatment का कि केवल तीन महीने के Modern Homoeopathy के ट्रीटमेंट से उन्होंने अपनी एडिनोमायोसिस की प्रॉब्लम पूरी तरीके से ठीक की, जो उनका BULKY UTERUS और कह सकते हैं कि एंडोमेट्रियल जो थिकनेस है जो साढ़े पंद्रह एम एम, fifteen point five M M तक पहुंच चुका था, उसे उन्होंने पूरी तरीके से कंट्रोल करके फाइव पॉइंट फाइव एम एम के आसपास लाकर पूरी तरीके से नॉर्मल लेवल पर मेंटेन किया। उनकी जो PCOD की प्रॉब्लम थी वो पूरी तरीके से नॉर्मल हुई और अब मिसेस रीना विजयवर्गीय जी बिना किसी एक्स्ट्रा मेंस्ट्रुअल ब्लीडिंग, मेट्रोरेजिया या मेनोरेजिया की कंप्लेंट के बिना आज अपना स्वस्थ जीवन जी पा रही है। और हमें पूरी उम्मीद है कि जो उनकी इच्छा थी कि आगे जाकर वो अपना परिवार पूरा कर सकें, आज उनकी इच्छा ये पूरी हो सकेगी। और इसी उम्मीद के साथ दोस्तों कि उन्होंने अपना इतना बड़ा ऑपरेशन बचा लिया, एक महिला के रूप में अपना सम्मान भी बचा लिया और निश्चित रूप से फिजिकली, मेंटली और सोशल वेलबींग लेकर आज वो कहीं ना कहीं स्वस्थ होकर दुनिया को अपने बारे में बता पा रही हैं और प्रेरणा भी दे पा रही हैं। दोस्तों आज हमने बात की मिसेस रीना विजयवर्गीय जी की। इसी तरीके से हम बात करेंगे कुछ अन्य पेशेंट के बारे में, जैसे कि मिसेस रोशनी सातले जी, जिन्होंने 26 एम एम का एंडोमेट्रोसिस BULKY UTERUS का जो प्रॉब्लम था उसे केवल Modern Homoeopathy के ट्रीटमेंट से पूरी तरीके से रिकवर करके 4 एम एम पर लाकर केवल एक महीने के Modern Homoeopathy के ट्रीटमेंट से पूरी तरीके से ठीक किया था और अपनी सर्जरी को बचाया। इसी तरीके से मिसेस प्रीति जैन, जिन्होंने काफ़ी सारे फाइब्राइड की जो ट्रीटमेंट है उसे Modern Homoeopathy के ट्रीटमेंट से पूरी तरीके से डिसॉल्व करके आज अपना स्वस्थ जीवन प्राप्त किया। इसी तरीके से मिसेस मिता पागारानी, जिन्होंने Modern Homoeopathy के ट्रीटमेंट से अपना साढ़े पंद्रह एम एम के आसपास का एंडोमेट्रोसिस या एंडोमेट्रियल जो थिकनेस की प्रॉब्लम है उसे पूरी तरीके से रिजॉल्व किया और 5 से 6 एम एम तक लाकर पूरी तरीके से कंट्रोल करके स्वस्थ जीवन प्राप्त किया बिना किसी सर्जरी के, बिना किसी अन्य प्रकार की थेरेपी की। इसी तरीके से मिसेस राजश्री पाठक, जिन्होंने करीब 14 से पंद्रह, साढ़े पंद्रह एम एम का जो एंडोमेट्रियल थिकनेस को केवल Modern Homoeopathy के ट्रीटमेंट से पूरी तरीके से ठीक करके नॉर्मल जीवन प्राप्त किया और साथ में जो एंडोमेट्रियल थिकनेस थी उसे 4 या 5 एम एम के आसपास लाकर पूरी तरीके से कंट्रोल भी कर लिया। दोस्तों ये हमने बात की कुछ ऐसे पेशेंट जिन्होंने बच्चेदानी की सूजन, BULKY UTERUS या एंडोमेट्रियल थिकनेस की जो एडिनोमायोसिस की प्रॉब्लम थी उसे पूरी तरीके से Modern Homoeopathy से ट्रीटमेंट लेकर पूरी तरीके से अपनी सर्जरी से बचाव किया। जब ये प्रॉब्लम आगे बढ़ जाती है तो कई बार ये पॉलिप या फाइब्राइड में भी कन्वर्ट हो जाती है। अब हम बात करेंगे कुछ ऐसे ही पेशेंट के बारे में, मिसेस जमीला बी, जिन्होंने करीब साढ़े पाँच सेंटीमीटर की यूटेराइन मास की जो प्रॉब्लम है और साथ में जो हिमेटोमेट्रा की प्रॉब्लम थी उसे पूरी तरीके से Modern Homoeopathy के ट्रीटमेंट से डिसॉल्व किया और निश्चित रूप से अपनी सर्जरी से पूरी तरीके से मुक्ति पाई। इसी तरीके से मिसेस इंदु वर्मा जी, जिन्होंने करीब बावन गुणित अड़तालीस एम एम करीब पाँच सेंटीमीटर का जो फाइब्राइड था उसे Modern Homoeopathy के ट्रीटमेंट से पूरी तरीके से डिसॉल्व करके बिना सर्जरी आज भी वो अपना स्वस्थ जीवन जी पा रही हैं और दुनिया में Modern Homoeopathy से सर्जरी बचाने वाले ऑप्शंस को बताने के लिए प्रेरणा के रूप में साबित भी हो पा रही है। दोस्तों इसी तरीके से हम बात करेंगे मिसेस कविता मुंद्रा जी की, जिन्होंने cervical polyp की गठाने केवल Modern Homoeopathy के ट्रीटमेंट से पूरी तरीके से डिसॉल्व किया। इसी तरीके से हम बात करेंगे दोस्तों कुछ अन्य पेशेंट की जिन्होंने cervical cancer, जैसे कि मिसेस प्रभा देवी गौड़, जिन्होंने Modern Homoeopathy के ट्रीटमेंट से अपने cervical cancer की गठानों को पूरी तरीके से डिसॉल्व किया और मेटास्टेसिस होने से पूरी तरीके से बचा लिया। इसी तरीके से मिसेस सोनी बाई, जिन्होंने अस्सी साल की उम्र में भी Modern Homoeopathy के ट्रीटमेंट से अपनी cervical cancer की जो गठाने हैं उसे पूरी तरीके से डिसॉल्व किया और बिना कीमोथेरेपी अपना स्वस्थ जीवन प्राप्त किया। इसी तरीके से मिसेस निर्मला जैन, जिन्होंने Modern Homoeopathy के ट्रीटमेंट से अपने एंडोमेट्रियल कार्सिनोमा की प्रॉब्लम को मेटास्टेसिस होने से बचा लिया और आज भी वो अपना स्वस्थ जीवन जी पा रही है। इसी तरीके से हम बात करेंगे मिसेस निशा जैन जी की, जिन्होंने ovarian cancer के लिए नौ सेंटीमीटर की गठान को पूरी तरीके से डिसॉल्व करके अपना जो सी ए मार्कर reports है, चाहे वो सी ए one twenty five, fifteen point three या नाइनटीन पॉइंट नाइन सी ई ए पूरी तरीके से कंट्रोल करके स्वस्थ जीवन प्राप्त किया। आज भी वो मंदसौर मध्य प्रदेश में रहकर अच्छे से अपना स्वस्थ जीवन जी पा रही हैं। इसी तरीके से दोस्तों हम बात करने जा रहे हैं pcod से रिलेटेड कुछ पेशेंट के बारे में, विशेष कृतिका जिन्होंने pcod के कारण जो इनफर्टिलिटी की प्रॉब्लम थी पूरी तरीके से Modern Homoeopathy से ठीक करके अपने स्वस्थ बच्चे को जन्म दिया और आज भी वो अपने बच्चे के साथ, अपने परिवार के साथ अपना खुशहाल जीवन जी पा रही हैं। इसी तरीके से हम बात करेंगे मिसेस सीमा तंवर जी की, जिन्होंने pcod की प्रॉब्लम के लिए Modern Homoeopathy का ट्रीटमेंट लेकर पूरी तरीके से रिजॉल्व करके आज अपना स्वस्थ जीवन प्राप्त किया। इसी तरीके से हम बात करेंगे ovarian cyst से ग्रसित मिसेस योगिता लाड जी की, जिन्होंने करीब चार सेंटीमीटर की ovarian cyst की बड़ी गठान को बिना सर्जरी पूरी तरीके से Modern Homoeopathy से डिसॉल्व किया। मिसेस अनिता व्यवहार जी, जिन्होंने करीब बायलेटरल ovarian cyst की चार सेंटीमीटर की गठानों को केवल Modern Homoeopathy के ट्रीटमेंट से पूरी तरीके से डिसॉल्व किया। इसी तरीके से मिस नेहा कुशवाहा, जिन्होंने Modern Homoeopathy के ट्रीटमेंट से अपने चार सेंटीमीटर के गठान को पूरी तरीके से डिसॉल्व करके अपना स्वस्थ जीवन प्राप्त किया और आज भी वो बिना सर्जरी के अपना स्वस्थ जीवन जी पा रही हैं। तो निश्चित रूप से दोस्तों हम कह सकते हैं कि फीमेल रिलेटेड काफी सारी प्रॉब्लम के लिए Modern Homoeopathy किसी चमत्कार या वरदान से कम साबित नहीं हो रहा है। एक और कड़ी में हम बात करेंगे, अगर किसी पेशेंट को फैलोपियन ट्यूब ब्लॉकेज की अगर स्थिति हो सकती है तो हम उसके बारे में प्रकाश डालेंगे। हम कुछ पेशेंट्स के बारे में बात करेंगे, मिसेस खिलेश्वरी साहू, जिन्होंने Modern Homoeopathy के ट्रीटमेंट से अपने बायलेटरल फैलोपियन ट्यूब ब्लॉकेज को पूरी तरीके से डिसॉल्व करके अपने आप को नॉर्मल स्वस्थ घोषित किया और निश्चित रूप से आज वो समाज के लिए एक प्रेरणा के रूप में साबित हो पा रही कि किसी भी प्रकार से बिना आईवीएफ बिना आईयू के भी वो अपना आगे परिवार बढ़ाने का जो परिकल्पना है उसे साबित कर सकती हैं और साकार कर सकती हैं। इसी तरीके से एक और पेशेंट के बारे में बात करेंगे, Mrs Babita Karma ji, fallopian tube blockage के कारण जो तीन साल से इनफर्टिलिटी की प्रॉब्लम थी केवल Modern Homoeopathy के ट्रीटमेंट से पूरी तरीके से रिजॉल्व करके अपना स्वस्थ बच्चे को जन्म दिया और निश्चित रूप से आज देवास मध्य प्रदेश में रहकर अपना स्वस्थ जीवन जी पा रही है, खुशहाल जीवन जी पा रही हैं। तो दोस्तों हम मैसेज देना चाहते हैं कि Modern Homoeopathy से आप फीमेल रिलेटेड किसी भी प्रकार की प्रॉब्लम के लिए निश्चित रूप से एक तरीके से बिना सर्जरी, बिना साइड इफेक्ट, बिना परहेज, नेचुरल और परमानेंट ट्रीटमेंट लेकर आप अपना जीवन अपने आत्मसम्मान के साथ और स्वाभिमान के साथ पूरा मेंटेन करके महिला के रूप में अच्छे से निभा सकती है और निश्चित रूप से इसका फायदा लेकर दूसरों के लिए प्रेरणा भी बन सकती है। दोस्तों, Modern Homoeopathy का जो ट्रीटमेंट है, चूंकि एक सुपर स्पेशलिटी कंसेप्ट ट्रीटमेंट है, फास्ट ट्रीटमेंट है, नेचुरल ट्रीटमेंट है, परमानेंट है, ईजी है और सबसे अच्छी बात है कि हम लोग Modern Homoeopathy से अगर आपकी चार या पांच प्रकार की बीमारी है तो भी मिलाकर एक ही किट में कंपाइल करके एक ही किट से उन सभी बीमारियों को टारगेट कर सकते हैं। क्योंकि Modern Homoeopathy एक सुपर स्पेशलिटी कंसेप्ट है, होम्योपैथी का ही सुपर स्पेशलाइजेशन करके, मॉडर्नाइजेशन करके एक नया कंसेप्ट हमने जो बनाया है, तो निश्चित रूप से एक एग्रेसिव थेरेपी जिसमें हम फास्ट ट्रीटमेंट देकर आपकी पैथोलॉजी reports को भी टारगेट कर पाते हैं और कहीं ना कहीं इस बात की पुष्टि आपके reports में भी होती है जिसके लिए आप मेडिकल साइंस से अपेक्षा करते हैं, या फिर हो सकता है कि जो फिजिकल, मेंटल और सोशल तकलीफ जो आप हमेशा से झेलते आए हैं या एक तरीके से परेशान थे, उससे भी हम आपको पूरी तरीके से निजात दिला पाते हैं, ताकि आप कंप्लीट आप हेल्थ की डेफिनेशन को पाकर फिजिकल, मेंटल, सोशल वेलबींग पाकर दुनिया के लिए कहीं ना कहीं चमत्कार के रूप में साबित हो सके। इस तरीके से करीब तीन हज़ार से ज़्यादा पेशेंट जो हमारे तीन सौ प्रकार की बीमारियों में, चाहे स्टेज वन से स्टेज फोर के कैंसर के पेशेंट हो, चाहे स्टेज वन से स्टेज फाइव के किडनी फेलियर के पेशेंट हो, चाहे कई ऑटोइम्यून बीमारी जिसमें स्टेरॉइड पेन किलर की डिपेंडेंस बताई गई थी, या फिर हो सकता है कई ऐसी सर्जिकल बीमारी है जिसमें सर्जरी ही एकमात्र उपाय है, या सर्जरी कराने के बावजूद भी इस बात की कोई श्योरिटी नहीं कि ये प्रॉब्लम वापस नहीं हो सकती। ऐसी कई बीमारियों को Modern Homoeopathy से लोगों ने अपने आप को पूरी तरीके से सर्जरी से बचाया। कई ऐसी lifestyle problem, blood pressure, diabetes, मिर्गी, माइग्रेन, थायराइड, कोलेस्ट्रॉल, जिसमें आप जीवन भर दवाई खाने की जो प्रतिकूलता बताई जाती है, उसमें केवल प्रारंभिक अवस्था में अगर Modern Homoeopathy का ट्रीटमेंट ले लेते हैं तो हमारा पूरा विश्वास है कि आप अपनी मेटाबॉलिज्म को मेंटेन करके इन लाइफ स्टाइल प्रॉब्लम से जीवन भर दवाई चलने की जो प्रतिकूलता है उससे अपने आप को बचा सकते हैं। और कई ऐसे पेशेंट जो इवन क्रिटिकल स्टेज में, इमरजेंसी स्टेज पे हॉस्पिटल में एडमिट होते हैं और उनको ट्रीटमेंट के बावजूद भी रिस्पॉन्ड नहीं आ रहा होता है, इवन जो कोमा की स्थिति में पहुंच चुके होते हैं, तो निश्चित रूप से Modern Homoeopathy के फायदा देखकर आप ऐसे कई पेशेंट हैं जिनके परिजनों ने कोमा की स्थिति में ले जाकर उन्हें Modern Homoeopathy का फायदा दिया और निश्चित रूप से उन कोमा के पेशेंट ने Modern Homoeopathy का जो ट्रीटमेंट आरटी फीडिंग के माध्यम से जो उन्हें दिया गया था उससे उन्होंने रिकवरी की और उनके बॉडी मेटाबॉलिज्म को मेंटेन करके जो रिकवर करके आज उन्होंने दूसरा जीवन प्राप्त किया और फिर से समाज में मुख्य धारा में जुड़ पाए। ऐसे काफ़ी सारे पेशेंट के बारे में हम यूट्यूब के चैनल पर जाकर या वेबसाइट पर जाकर उन पेशेंट के बारे में जान सकते हैं। तो निश्चित रूप से इस वीडियो के माध्यम से हम मैसेज देना चाहते हैं कि आप Modern Homoeopathy का फायदा critical, complicated, surgical, last stage, hopeless वाले, आपको कोई ऐसा कह दिया गया कि आपके लिए दुनिया में कोई अब कोई उम्मीद नहीं है, कोई भी ट्रीटमेंट की आपके लिए गुंजाइश नहीं बची है, तो भी आप प्राइमरी नहीं तो सेकेंडरी ट्रीटमेंट के रूप में किसी भी विकल्प के रूप में लेकर अपने आप को स्वस्थ करने के लिए यूज कर सकते हैं। अगर आपको लगता है कि इनमें से किसी भी बीमारी के लिए आप हमसे कॉन्टेक्ट करना चाहते हैं तो निश्चित रूप से Arogya super speciality modern homeopathy clinic, Janjeerwala चौराहा, न्यू पलासिया, इंदौर, जो कि मेरी क्लिनिक का नाम है, आकर हमसे फेस टू फेस कंसल्टेशन लेवे। अगर किसी कारण से आप हमारे पास आने की स्थिति में नहीं है तो आपके जितने reports है, डिटेल्स है, हमें व्हाट्सअप या ईमेल के माध्यम से प्रेषित कर देवे। हम लोग आपसे बात करके आपके द्वारा बताए गए डिटेल्स को वेरीफाई करके आपके लिए modern homeopathy super speciality concept की फास्ट, इफेक्टिव, बिना साइड इफेक्ट का, बिना परहेज का नेचुरल और परमानेंट किट बनाकर आपको घर बैठे भी कुरियर से भेजकर आपको दुर्गम से दुर्गम, जटिल से जटिल, कठिन से कठिन बीमारियों पर विजय प्राप्त करने के लिए एक कदम Modern Homoeopathy से देकर बिल्कुल मदद कर पाएंगे। और निश्चित रूप से आपको दुनिया में कहीं ना कहीं इन तीन हज़ार पेशेंट के डेटा जिसमें हमने उनके चेहरे पर जो मुस्कान और खुशहाली दी है, हम उम्मीद करते हैं कि इस श्रेणी में आपका भी नाम जोड़ पाएंगे। इसी उम्मीद के साथ दोस्तों कि आप सभी स्वस्थ रहें, मस्त रहें, हमेशा मुस्कुराते रहें। मैं Dr. Arpit Chopra Jain, Arogya super speciality modern homeopathy clinic Indore. Thank you, नमस्कार।
तो दोस्तों, ये थे Dr. Arpit Chopra जैन, जिन्होंने बताया कि केवल रीना विजयवर्गीय ही नहीं बल्कि ऐसे अन्य कई पेशेंट्स थे जिन्हें pcod जैसी गंभीर बीमारी थी, बल्कि यूट्रस की बीमारी थी, जिसके लिए उन्होंने Modern Homoeopathy दवाइयों को अपनाया और आज वे सभी पूर्ण रूप से स्वस्थ हैं। दोस्तों, केवल pcod ही नहीं बल्कि कैंसर, किडनी और ऑटो इम्यून से रिलेटेड कई बीमारियों को भी Modern Homoeopathy दवाइयों की मदद से जड़ से खत्म किया जा सकता है। तो दोस्तों, अगर आप भी इस प्रकार की गंभीर या सामान्य बीमारी से परेशान हैं तो आप भी सुपर स्पेशलिटी Modern Homoeopathy चिकित्सा पद्धति को प्राथमिकता दें। और अगर आप मानते हैं कि ये वीडियो किसी के लिए मददगार साबित हो सकता है तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। स्वस्थ रहने के लिए देखते रहिए Arogya modern homeopathy. Take care.